Hello friends, welcome to my channel Sanjha Chulha. तो आज हम बनाएंगे cheese tomato. तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। cheese tomato बनाने के लिए पैन गरम हो गया है, तो उसमें मैं सबसे पहले डालूंगी दो चम्मच ऑयल। ऑयल थोड़ा गर्म होने पर सबसे पहले इसमें डालूंगी दो प्याज हैं जो मैंने रफली काट लिए हैं। दो तीन मिनट में इनको पकाऊंगी। तीन हरी मिर्च है, इनको भी मैंने रफली काट लिया है। छः सात लहसुन की कलियां हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा। प्याज भी हमारे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च और आधी चम्मच नमक। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार टमाटर हैं जिनको मैंने रफली काट लिया है। और अब इनको मैं घी छोड़ने तक पकाऊंगी। अब मैं ग्रेवी को तीन चार मिनट के लिए कवर कर दूंगी ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छी तरह पक जाएं। तो चलिए अब हम ग्रेवी को चेक करते हैं। ग्रेवी हमारी अच्छी तरह पक गई है। तो अब मैं गैस को ऑफ कर दूंगी और ठंडा होने पर इसे ग्राइंड कर लूंगी। कढ़ाई गर्म हो गई है, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ गोल कटा हुआ टमाटर।
ऐसे टमाटर डालने से सब्जी में टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ ग्रेवी जिसको मैंने ग्राइंड किया था। दो मिनट के लिए मैं इसे रोस्ट करूँगी। दो तीन मिनट तक ग्रेवी को पकाने के बाद इसमें मैं अब पानी डाल रही हूँ जिसको मैंने बॉईल करके ग्राइंडर में डाल लिया था। अब इसको भी मिक्स भी कर लूँगी और एक दो बॉयल आने दूँगी। तो अब मैं इसमें एक लेमन का जूस भी डाल रही हूँ। इसको मिक्स भी कर दूंगी और दो तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूंगी। ये तीन सौ ग्राम paneer था जिसमें से मैंने ढाई सौ ग्राम को नॉन स्टिक पैन में थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है और पचास ग्राम मैं ऐसे ही डालूंगी। और ये हाफ बाउल मेरे पास फ्रेश क्रीम है, इसमें मैं आधी चम्मच चीनी डाल के इसको अच्छी तरह बीट कर लूँगी ताकि ये जो शुगर है इसके अंदर मिक्स हो जाए। आप मार्केट से भी क्रीम ले सकते हैं, लेकिन मैंने ये फ्रेश क्रीम डाली है। शुगर अच्छी तरह क्रीम में मिक्स हो गई है, तो अब मैं इसको ग्रेवी में डाल दूंगी जो ग्रेवी हमारी पक रही है।
इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी। ग्रेवी का कलर बहुत ही बढ़िया आ रहा है और खुशबू भी बहुत आ रही है। एक उबाल आने पर मैं इसमें paneer को ऐड कर दूंगी। आधी चम्मच नमक मैंने पहले भी डाल दिया था, तो अब मैं इसमें आधी चम्मच ही और ऐड कर सकती हूँ। अब मैं इसमें paneer के क्यूब्स को ऐड कर दूंगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधी चम्मच गरम मसाला और अब इस पे डालेंगे हरा धनिया और इसको भी मिक्स कर देंगे। cheese tomato बनके तैयार है, तो अब मैं इसको सर्व करूंगी। यम्मी cheese tomato बनके तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।